साम की समझ से परे ये ब्रह्मांड अद्भुत्यमतकारों से बरा है, जहां आत्मा अमर है और शरीर जन्म लेके मृत्यू पाता है, जिसने भी इस धर्ती पे जन्म लिया, उसी अपने कर्मों का हिसाब इसी संसार में पूरा करना पड़ता है। बंगार राजू की आत्मा धर्ती पर आकर अपने अधूरे छोड़े गए कामों को पूरा करने के बाद, आज फिर यम लोग जाने वाली है। और बताओ, हमारे यम बॉस कैसे है? तुमोंने कैसे जानते हो? अरे अपने जीनी हैं, यहाँ पहला चकर थोड़ी है, पहले भी आ चुका हूँ मैं। दो दो बार, वो कैसे? अरे लंबी कहानी है भई। अरे यह कहा ले आए, नर्ग जैसा तो नहीं दिख रहा? यह स्वर्ग लोग है, यम राज के ओर्डर्स है कि तुम्हें नर्ग लोग से स्वर्ग लोग में शिफ्ट किया जाए, मतलब दर्शन होंगे, सही कहा ना? सही कहा. फिर तो जीवन सफल हो गया, चलो जी जीवन सब्सक्षा लोग में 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 लोग झाल झाल पनावाश्सिपब हुआ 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 करते हैं अँआ ठंप ग्र्ण करते हैं ऑ Anda करते हैं हुआ ऑWould झाल वार्च वाई गुद खक्रसरे के लिएले करते हैं का जालनीजद। message पेन जालनाता हो दुद सु एलेगा सवादे कि ढव्हुष मेर वहोत बड़ने कि भंभ शनन आज गन् सअननीजे कि आूने झान रस नालना आज विष्णु जी कुछ विचलित दिख रहे थे काली शक्तियों के कारण उन्हें रोकना ही होगा हमें शिवजी उन्हें दंद स्वरूप अपने तीसरें नेत्र से भश्म में कर देंगे सुमी कुछ अशुब होने वाला है है क्या इस समस्या ने जणी में लिया ऐस समस्या का कूछ समाधान है समाधान ने भी जन्म ले लिया है क्या समस्या और समाधान में कोई रिष्टा होगा क्यों नहीं जन्म और मृत्यू उत्पत्ति और विनाश ये सब विष्णुजी की लीला है ये बंगार राजु का बेटा रामू है और ये उनकी पत्नी सत्य भावा सम बहुत खुश थे पर तब ही ये खुशी दुख में बदल गई रामू की पत्नी सीता का देहान धो गया उस मासोम बच्चे को रामू और उसकी मा सत्य भावा ने नाम दिया उसी दोरान उसके पड़ोसी रमेश के घर में एक बेटी ने जन्म लिया जिसका नाम रखा नागलक्षमी बहुत शुबनक्षत्र में जन्म लिया है दोनों ने आगर इंदोनों का विवा हुआ तो साक्षाष शेव और पारवती जितना पवित्र और सुखी रिष्टा होगा इंदोनों का ये बात है हाँ बिलकुल रमीश बंगार राजो और नागलक्षमी की जोड़ी शिव पारवती की जोड़ी होगी दोनों की शादी करवा दे अरे अभी अभी तो नामकरन संसकार हुआ है रुग जौपंडेत विवा की सला तो देदी पर विपत्ती के बारे में नहीं बताया उनमें साप और नेवले जैसी शत्रता होगी उन्हें अगाह करो कुंडली में ऐसा नहीं है सुआमी कुंडली मनुष्य बनाता है और भाग की विधाता लिखता है अंगारों पर चलना होगा उन्हें सुनो मा रामू अब मेरा मन नहीं लगता है यापर बस अपने काम में विजी रहूँ यही अच्छा है मेरे लिए सोच रहू हूँ यूएस चला जाओ वही चौप करना मेरे लिए सही होगा जब भी वक्त मिला करेगा आजाया करूँगा समझ सकती हूँ तुम का हो तो तुमारी दूसरी शादी करवा देती हूँ बिटा सीता की यादों के साहरे ही जी लोगा मा रही इस बच्चे को पालने की बात तो आप है ना, दुबारा इस टॉपिक को मत निका लिएगा सत्य भामा ने माँ और बाप दोनों का फर्स निभाया बड़े भारी मन से उसे स्कूल में दाखिला दिलवाया इतने अच्छे दिन पर ही है आसूँ ननी सी जान पर स्कूल की बढ़ाई का इतना बोज बढ़ाई बोज लगती है वो देखो फुदक फुदक कर मेरी बेटी कैसे जा रही है वो लड़की है, हालात से समझाता कर लेगी आओ बेटा, वह लड़कों के बीच बेटा ये हार मुझे देदो जाओ जाकर बेट जाओ बेटा, जाओ हाई हाई अरे वाह, पूरा अपने दादा जी पे गया है मतलब अरे आदी, बंगार राजु ने इसी स्कूल में इडमिशन लिया है उसके उंकल, उसका खयार रखना बेटा ठीक है बंगार राजु का जर्म दिन बंगार राजु और नागलक्ष्मी की दोस्ती शुरू होने से पहले ही बच्चों कल क्लास मारीटर का सिलक्षन है जो बनना चाहे अपना नाम लिखवा दे ये सुनकर चोटी सी नागलक्ष्मी को एक धमाकेदार आइडिया सूझा ये सब क्या है नागलक्ष्मी? तूद, मक्षन, बदाम, पिस्ताक, किश्मिष, भलो और सबजिया भी है मास्टर जी आज क्लास मॉनिटर का फाइनल सिलक्षन है ना? हाँ बेटर ठीक है मास्टर जी तो इस साल की क्लास मॉनिटर सबसे होनहार स्टूडन्ट हमारे सरपंच की बेटी नागलक्ष्मी चुनी जाती है नागलक्ष्मी, क्लास लीडर थैंक्यू मास्टर जी थैंक्यू, थैंक्यू ए बंगार राजू, लड़कियों के बीच के बेटे हो तुम, वहाँ बेठो मुझे बताने वाली तू कोन है? मैं क्लास की मरीडर हूँ लीडर लगती हूँ मुझे लीडर कहा? पी हिमत उने मुझे तुपड़ वाराई बंगार राजू और नागलक्ष्मी रोज लड़ाई करते उन दोनों को रवेश और सत्यवामा भी शांत नहीं कर पाते थे हम इनके शादी करवाना चाहते हैं ऐसे तो पहले दिन ही तलाग हो जाएगा यह तो प्रैक्टिस चल रही है अरे आदी बंगार राजू कहा है? वो रहा वहाँ सत्यवामा ने वो देख लिया जो उसे नहीं देखना चाहिए था बंगार राजू आउट हो गया, हार गया अरे छुड़ो मुझे आज अतने जल्दी हार मान गया मेरे गले का हार जो आ गई सत्या, तुम और यहाँ इतनी जल्दी राम नाम सत्य हो गया मेरी मौत से दुखी हो या मेरे यहाँ आने से क्या चल रहा है ये इतनी सारी लड़कियों के साथ गुल्छर्र उड़ा रहे हो गलत समझ रही है माते ये कबड़ी खेल रहे हैं सौर्ग में सभी की दभी इच्छाय पूरी होती है इनकी ये है नारा जी अपना मुखमंडल बंद रखिए तो ये है तुम्हारी इच्छा है पस किया बेटा तू तुम्हें साडियां बहुत पसंद है न वहाँ नीचे दुकान पर जाकर खरीदनी पड़ती थी तुमको यहां सोचने पर ही मिल जाती है बेल्कुल सही बात को गुमाओ मत ये सब कौन है अरे ये तो रमवा उरोशी मेन का है न अरे इनसे मिलो सत्यमा मेरी इकलोती धरम की पत्मी नमस्ते दीदी हमारे स्वर्गलोप में आपका स्वागत है कल तक ये प्रेम के सागर में गोते लगा रही थी अब ये बैट कर निहारेंगी सुबा हो या शाम, दिन हो या रात ये बस आपकी सुन्दरता के रांग गाते रहते हैं दीदी और एक बार दीदी कहा तो तो तेरी जबान खीच लूँगी सुनिये जी यहां इनके साथ मिलकर मुझ पर ही हस रहे हो मुझे भूल गए न मौझ मस्टी का असली मजा तो तुमारे साथ है मेरी क्या होता है मतलब हरी बरी थोड़ी खिली खिली मेरे जीवन की हरयाली है मेरी जाने मत नाम सुनते ही शर्मा जाती है शर्मा तो नहीं रही, बलके गुश्य में टमाटर जैसे लालम-लाल हो रही है अच्छा ऐसा है क्या, गुस्सा फुर किये देते हैं, अरे गाल तो शर्म से ला ले, गुस्से से नहीं, गौर से देखो, इश्क और मुख चिपाये नहीं चुपते, जुबान से ना सही, लेकिन नशीली आखे सब ब्यान कर रही है, प्यार चलक रहा है, ये हया, ये मनाना ही अच्छी तरह से जानते हो, आजा, अब ये बताओ, नीचे सब के क्या हाल है, अपना बेटा रामू, उसे एक बेटा हुआ है, अपने जोकर ने बेटा बैदा गिया, सरूर वो भी जोकर ही होगा, काश होता, वो तो आप पर ही गया है, अब इस अपने रंग दिख इच्छा होगी, आपके नक्षे का दम पर चल रहा है, अरे तो उसमें बुराई क्या है प्रभू, उसे सुधार ना होगा, पहले उसे देख तो लू, चलो, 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 अब वो रहा, देखा, बिल्कुल मुझ पर गया है, करें मेरा का नहीं है, कुछ दे पहले कि मैं यहाँ पहुचे हूँ, इतनी जादी बड़ा कैसे हो गया, यहाँ का एक मिनिट, वहाँ का एक साल है, अब मुझे मेरे पोते को देखने दो, और बंगा राजू, फूलो की सजावट कैसी लगी, पहला कॉंट्राक्ट है, सही है यार, चल, सारे फूलो को सोने के भाव में बेचा है, इस नहीं है, आउट, अले, क्या हुआ, अरे, ममा, मा, मुझे दिखा, क्या हुआ, तुम ठीक तो हो ना, मोचा गए, अब इतनी सुन्दर हो तो नजर तो लगेगी न, दादी से कहकर काला टी का लगवा लो, कह दूँगी, वैसे ये काम मैं भी कर सकता हूँ, कैसे? क्यूँ बंगार राजू, गाउं के सारी लड़कियों को ऐसे ही फसाते हो, अरे, इसे फसाना नहीं क्या थे? तो फिर? अगर लड़की ना चाहे, तो लड़का उसे फसा ही नहीं सकता, अहां, लड़का पसंद आ गया, तो वो पटा लेगी, फसाना तो बहुत जूटी सोच है, पटाना अलग बात है, अब तुम्हें देखो न, ओ स्मार्ट, चलो एक शर्त लगाते हैं, मैं रसी कीच आजा, आजा, आजा हम, बेक्ट हाहा, पूरा किशन कनईया निगला, जरूर मेरा नाम रोशन करें डियर पेरेंट्स, आज ये मीटिंग हमारी लड़कियों के सिलसिले में है, हम सबका एक ही दुश्मन है, बंगार राजु, जब वो छुटियों में गाव आता है, मेरे प्रांस होख जाते हैं, अब वो हमेशा के लिए रोट आया है, बेटी को घर पर बंद करके रखना हम्हारी बच्चियों पर नजर लखनी पढ़ती है, अरे शादी में जाएन या मार्किट में जाएं, या मंदर में जाएं, या स्कूल में जाएं, यही फिकर लगी रहती है, कि मदु-मक्या कहीं शहित के पास तो नहीं चली गइँ भी बात करने से कोई फाईदा नहीं, च तुम्हें देखकर सिर्फ अक्र से उंचा हो रहा है, जाओं की सारी लड़कियों के माबाब पूरे शहर में माइक लेकर तुम्हारी जाजेकार कर रहे हैं, बस क्या मामा, इतनी छोटी बात पर खुश हो गया, मैं खुश देखा हूँ, तुम से नहीं होगा, बंगार मेरी शादी से किसको खुशी मिलने वाली है, इस घर को, आप ही बताइए, हम सभी को, मेरी शादी से सबसे जादा खुशी होती दादी को, अब दादी नहीं रही तो शादी करने का प्लान कैंसर, ऐसा नहीं बोलते है, बंगा राजू, इन सब को छोड़ो, चलो आओ, खान मतलब राशन महेंगा हो गया है, आज इसे खिलाएंगे पिलाएंगे, तभी तो हमारे इशारों पे नाचेगा, इतनी बड़ी प्रॉपर्टी का इकलाता वारिस जो है, जब हमारी पसंद की लड़की से शादी करेगा, वो अपनी बीवी की मुठी में रहेगा, और सारी प अपने पोते के लिए बहुत बुरा लग रहा है मुझे, उसके लिए एक अच्छी लड़की ढूंडेंगे, माना तुमारी आखों का तारा है, लेकिन तुमारा ये काना जो है ना, गाव की हर गोपी को गुमारा है, उसकी शादी नहीं हुई तो जान ले रोंगी, ऐसी बा अपने पुराने पडोसी की बेटी, कौन से पडोसी वो रमिष याद है, वो अभी गाउं के सरपंज है, उनकी बेटी, नागलक्ष्मी, जिन्दा बाद, नागलक्ष्मी जिन्दा बाद, हमारा सरपंज जैसा हो, नागलक्ष्मी जैसा हो, नागलक्ष्मी जिन्दा बाद, कि अधिए फोड़े लेफ्ट अफसाइड प्रोफाइल यह विना बात सूपब हाँ अधिए गाउं पे राज करेंगी कल दिल्ली में इस गाउं के सरपंच मेरे दादा जी रह चुके हैं मेरे पिता जी रह चुके हैं और अब सरपंच मैं हूँ सरपंच को आशिरवा तीचे कहां कि सरपंच बनेगी और कौन बनेगा मुझ से जधा पढ़ी लिखे लड़की और कहां मिलेगी इतना तेरी इस दिमाग है क्या किसी के पास बिल्कुल निए आपने एक जीनिस को जनम दिया है पापा सारे दुनिया ये कहती है इसका देने का ह इन लोगों ने इनका मत मानों एक क्या गले सब्सक्राइब और क्या और क्या पाप अरे ओ नागलक्ष्मी यह कहां से आटप का जोर को जटका देगा यहां क्यों आया बंगाराजू ऐसी होपलेस ब्रीनलेस यूजलेस लड़की चिराग लेके डूंडो के तूबी नहीं मिले इक्सपोज मतलब एक्सपीरियंस इतना भी ने बतान पड़को जल्दी से पंचायकों किसको यह तोनों सुधरेंगे नहीं मैं अभी आता हूं तो जबता निया में कितनी बड़ी प्रचार करूंगी त्विटर पेज चुनाव प्रचार करूंग समझ से आएं इंस्टाग्राम पे सुल जाओंगी अपने अच्छे काम फेस्बूक पर अप्लोड करूंगे फिर गाईबेस के गूगल पे चराएगी पर चुनाव लड़ा देगा यह चुनाव लड़ा देगा यह चुनाव लिस्त है क्या बोली हर पांच साल में एलेक्षिं होते हैं इलेक्शन में कई लोग खड़े होते हैं कभी-कभी लड़ाई भी हो जाती है पर उसका क्या फाइदा है नागलक्षमी तो अपनी ही है चल चल अगर कभी कोई समस्या आती भी है तो आंकल हेल्प कर देंगा मेरी बात मान ल किसी में गाउं की भलाई है हां ठीक है आदी ने कहां इसलिए मान रहा हूं मैं सुनले मुझे नीता कीरी दिखाईने तो तेरा सिड़ खोड़ दूसा बोल रहा हूं मैं है इसमें बत लगेगा साव हूं है रेत में ये पक्थर मिलें है अ है माइनिंग ऑफिसर को बिला, इसे चेक करवाना है सर, जैसा आप लोग सोच रहे हैं, ये कोई मामूली पत्थर नहीं है ये बेश कीमती नगीने है इसी वक्त आर्चेलोजिकल डिवार्टमेंट को इंफॉर्म करना होगा उन्हें फोन करता हो, हलो, सर, अनबिलीवेबल, सर ज्रिकमतों नगीने ह है पूज़ा पूज़ा पाढ़ तर रहा है? नेया ट्राक्टर करीदा है, उसे की पूज़ा कर रहा है अच्छा है, क्यों भाई? लोन भगवान ने दी है क्या? तू नहीं सुध रहेगा अज मंदिर में कैसे आया? भगवान पर विश्वास करने लग गया क्या? मजाग कर रहे गया, पत्ते खलने जा रहा था गेम में हमेशे एक जोकर की जरूरत पड़ती है ना तो राम बबबु कुले ने आ गया? पता था यहीं मिलेगा ए? सबाजी मांग लेगा क्या? अब मंदिर आही गया है तो जाके दर्शन भी कर ले? नहीं रहने दे भाई तुझे तो पता है ना? अपना तो बचपन से इससे 36 का आगड़ा रहा है पहले मा को मुझसे छीन लिया, फिर दादी का नंबर लगा लिया, पापा को दूर यह इसे भेज दिया अब मैं किसी और को दूर करना नहीं चाहता है इस लाइफ में इसके सामने सर जुकाने का दूर दूर तक कोई चांस नहीं, समझ गया? यह सदा शिव शंबु शंकरा, अप है दोना, यह तेरा शंकरा नित्य कर रहा नंदी, खोके धुन में तेरी दास, यह तेरा शंकरा वाँ वाँ वाँ, स्वामी जी, क्या फाडू वोइस है आपकी? रिकार्ड करके इंटरनेट पे डाल दोगे ना, पता है एक दिन में वाइरल हो जाएगी, क्या कहता है, सही कह रहो नो, ए, खाग हो गया, यह रमेश अंकल इतने उदास क्यों लग रहे, आजा, क्या अंकल, सब ठीक है ना, हाँ, सब ठीक है, कुछ नहीं हुआ, आज उनका बहुत अप्पान हुआ बाबू, मेरी कारण, मेरी दो एकड़ समीन है, जिसे गिर्वी रकर मैंने उधार लिया, जिसे चुका नहीं पाये, तो समीन हडप ली, रमेश जी मेरी ओर से सुलाह करवाने गये, तो उनका भी अप्पान किया, उस गुड्डे ने कहा कि, समीन चा अच्छा, उने सबक सिखाने के लिए आपके भगवान वहां जाने वाले हैं, चलिये, कहा रहते हैं, बताइए, चल, मैं दिखाता हूँ, मुझे माफ कर भाई, इनकी ट्रू कॉपी है तू, वहाँ प्रॉबलम मैं सुलजाओंगा और क्रेडिट तेरा भगवान ले उनके लिए मैं काफी हूँ, यहीं रुकियां तब, पहां जा रहा है तू, चल्दी खेलता भी नहीं है, मेरे भी पत्ते बाट, हमारा गेम चालू है, तू को नहीं है, अरे तीन पत्ती का दिवान है, क्या हो या, क्या तुम लोग ये बच्चों की तरा रमी खेल रहे हो, बड़ी मुश्कुल से जोकर मिला है, शाहिद इस बर में गेम जीच जाओ, तेरी शकल जोकर जैसी है, तो जोकर तेरे पास ही आएगा न, फिर से पत्ते बाट, हे, इधर शान पत्ते नहीं दिखानेग क्या से जोखरakah, तभीकर बच्चों की तरह से पत्ते बाला है, थाहिए इस खेल का बच्चा हुमैं है यह सब क्या चल रहा है पता नहीं भाई यह खिलने के जित कर रहा है कोई ताश का दिवाना है ताश खिलने के वास्ते है इतना मारा मारी हाँ तो यह चक्कर है ओफर याद आया या तो उसकी बेटी दिरा के तुझसे बात करें या कोई मर्द आके तुझे सबक सिखा यही ओफर था ना तो ले मैं आ गया है थोड़ दो साले को यास निगलना होगा वन हमें फटके पड़िए चलो यह साला तो मायर फिलाड़ी निकला बाई लोग सारी बोल क्या रहे ताओ में तो तुने कॉलर पकड़ा था माफिय भाद पकड़ के मांगेगा क्या चल पैर पकड़ चलो जो हुआ सो हुआ आप घर चलो अपनी अथक महनत और निरंतर प्रयासों से हमारी नागलच में आज सरपंच बन गई है अगर अगर जो यह कुछ जादा नहीं हो गया ज्यादा नहीं महाज्यादा ऐसे खिलाएं इस यूग की महाननेता हमारी नागलच्छमी जी आप सेज पर आई और दोशब्द कर नागलच्छमी जी आपको अपने स्वागत आप तू यहां क्या कर रहा है प्रंट सीप कर बैठकर तालियां बजाकर तमाशा दिख रहा है हेड मास्टर ने बुला आया है इस लिए पड़ा कि अधिया और अधिया गवार कहीं के तालियां मत बजाईए अब मैं सरपंच बन गई हूँ बहुत बड़ी हस्ते बन चुकी हूँ पर मुझे बिलकुल घमन नहीं है यह ड्रेस देख रहे हो फुट पात सा खरीदा ना मैं सबसे पहले एक स्टूडेंट हूँ आपकी सरप सब्सक्राइब करेंच तो हूँ ही पर स्टूडेंट भी हूँ यह याद दिलाती रहोंगी इस ट्रेस से वाँ यह है मेरी सिंपलिसिटी विंपलिसिटी कुछ नहीं पबलिसिटी है सही पकड़े हो हैड्मास्टर जी अब आपकी बार मतलब यह भी पकाएगा लक्षमी ओ आप लक्षमी नहीं महालक्षमी है हमारी सरपंच इंसान नहीं एक देवी है बाप रे बाप रे बाप रे बाप हेडवास्टर जी चंचेगरी को ज़्यादा नहीं हो रही है यह मैंने नहीं उसने लिखा इसके लिए उसने मुझे दूद मक्षन काजू किसमिस पिस्ते के पैकेट दिये हैं इस गाओं का उभरता सितारा है हमारी प्यारी नाग लक्षमी मेरी मासूम बेटी पदमा दो मिनें से लापता है कोई धून के लाओ उसे अरे यहीं कहीं होगी शात रहिए अरे यह बंगार राजो भी सीट पर नहीं है है जो बरबाद हो गया अकडबकर बंबेबो असीड पूरे सौर एक सरपंच का फरस ह का वर्यां करना आएगे मेरे साथ शरही कहा अब बस आपी पर भरोजा है निकल के वगा बगा बगा वह आबसानाया दाफ प हो गया है, भी टरी कांछानाया, भी कैमेराल Haira जो भी ओ, बहुत बड़ी किया। उसने उसकी दाधीने संस्कारी नी दियो उसे क्या करा यहाँ ? कैमेर राकनान की कनी जित बारों कि उससे को प्रह भी ड़िखाती दिया. बंगा राजो क्या हुआ मेरी सत्तू नहीं रहाए पाती न मेरे बिना निचे देखाऊ अब मसा आएगा बहुत बार केज़ुकाऊं वे ये खेल वालो चीस्तो नारो ना मानोड़ो दोर की पोते परूव पोतन निबंगारो तोरा कडे ज़्धी कुँ अःवाले पावस और रहे हैं नहीं पकडा जाएगा अ मेरे पापा है अब तो यह सरूर पकडाजायगा नहीं पकडा जाएगा मेरी चुलबूर्शे मेरे पापा शारे गांवालों को लेकर आ है कि छुपा दो जल्दी अंदर जब ठीक है वह पकड़ा नहीं जाएगा ये तुम कैसे जानते हैं अरे कईयों को मैंने भी तो छुपाया है मतलब छुपाते देखा है बस एक इक का मिल जाए बंगा राजू बस एक रानी मिल जाए बूल जा ए सुनाई नहीं देता हां क्या है सुबाराओ की बेटी तुम्हारे साथ आई थी ना कहा है वो मुझे नहीं पता ए आउकात मेरे तु वरना तुझे सरपंच का पावर दिखाना पड़ेगा या तो उस इंसल्ट की अहां की तुझे तो सबक सिखाना ही पड़ेगा चल चल जा आपना काम कर चल अभी धूर निकालती हुआ जा काम पर कहां छुपाया है उससे मेरा प्रेक कुछ कहा देखना किसी जाड़बे तो नहीं लटके ना जलब अग हम चलो आग में थोड़ा आगी जालत नागलक्षमी मिल गए क्या वो है अरे हमारी सरपंच मैडम है जरा नागलक्षमी देवी है महान है शक्तिमान नागलक्षमी जिन्दाबाद जिन्दाबाद ए बंगार राजू आज कई ये दिन तो अच्छी तरह याद रखना इन सब के सामने सरपंच आजे शबत लेती है शबत होगी याद रखना बंगार आजू भरे बाजार में तेरा जिलूस निकालों नहीं तो पीडियों से मिल रहा है ये गौरव ये मान सम्मान ये सरपंच का उदा इससे रिजाइन कर दूगी अब और नहीं ये सरपंच नागलक्षमी किसी का जुन नहीं सहेगी किसमत हर बार तो उसका साथ नहीं देगी न एक ही इलाज है अच्छी सी लड़की देखकर उसकी शादी करना दो हमेशा के लिए इस परिशानी से शुटकारा मिल जाएगा लेकिन तुमारे पोते को अच्छी लड़की देगा कौन हो कोई और लड़की नहीं चाहिए उन द आपके लिए तो मेरी जान भी हाजिर है पर क्या है आंटी अहां बोलो अपने दादा की ट्रू जेरोक्स निकला है वो अबे चपाड गंजू मुझे इस मामले में क्यों घजी इट रहा है पास ही बैठे थे प्लीज बुरा मत मानना तेरी तो इनकी बात भी ध्यान मत दे अच्छा रमेश सुनना अपनी बेटी का हाथ मेरे पोते के हाथ में दे दे आपको पता नहीं बचपन से आज तक दोनों लड़ते आए हैं एक छट के नीचे रहे तो कुम्फू, कराटे, जुडो, बॉक्सिंग हर दिन होगा फिर भी बेटी ने अपनी राय बदली तो मुझे कोई आपती नहीं किसी दिन उसका मूड देखकर उससे ये बात जरूर छेड़ूंगा बंगा राजू और नाग लक्ष्मी की शादी करा दो चुपरे, आया बड़ा शादी की बात करने वाला पानी पी और सोजा इसकी बेटी हाँ कहेगी तो ये शादी करवा देगा अभी के अभी धर्ती पर जाओ, इसकी बेटी को राजी करो, शादी करा के ऊपर आजा पृत्वी लोग स्वर के अगल वगल में तो है, सुबह जाकर दूपर तक लोटा हूँगा अगर तुम नहीं गए ना, तो मैं अपनी जान दे दूँग बरने की धंकी, कितनी बर बरेगी, मजाग कर रहा था मेरी हरे भरी इंदर देव मेरे चाचा तो है नहीं, पूनम की रात का इंजार करो, उसी दिन अपॉइट्मेंट मिलेगा, चला, मैं हूँ ना, आजा यम्राग जी को मेरा प्रणाव इस वक्त यहाँ आने का कष्ट क्यों उठाया? शिवरात्री के दिन शिवलिंग का अभिशेक होगा, पृत्वी पर हर वर्ष शिवरात्री मनाई जाती है, पर इस वर्ष कुछ अशुब होने वाला है कोई अप्शगुन ना हो इसलिए, बंगा राजू की आत्मा को फिर से मृत्यू लोक भेजना होगा एक दैविक कारी के लिए, हम सभी को मिलकर ये कठोर निरने लेना ही होगा आत्मा को मृत्यू लोक भेजेंगे? किसकी आग्या से? शिव की आग्या से ओ नमस्षिभाए फिर तो भेजना ही होगा बंगा राजो, इंद्र और यम्राज यहीं आ रहे हैं अरे, यम बोस, बड़े दिनों बात देखे, कहां कूं पेत्रे दिन? लर्क लोक के लिए लोक के साथ बजी थे क्या? तुम तो ऐसे बाते कर रहे हो, जैसी यह तुमरे चट्डी बड़ी हो स्वामी, इन्ही एक बार पृत्वी लोक पर जाने दीजिये न हाँ, मैंने इसे समझाया था यह कोई लुनावला खंडाला नहीं है के सेटर्डे संडे घूम कर आ जाओ कोई विशेश कार यह? हमारे पोते की जिंदगी का सवाल है, जाने दीजे ना प्रभू यह हो ही नी सकता, इसको इतनी सी बात समझ में नहीं आ रहे तुम्हारी हर चाला के समझता हो, बंगाराजू अपनी पत्नी की बात सुनो, पत्नी की हर बात मानना तुम्हारा करतव यह है क्यों भावना की रो में बह रहे हो प्रभू? बंगार राजू निर्णय हो चुका है, नीचे जाओ, विवाह संपन्न करके लोटना उस लोग के कल्यान में ही इस लोग का कल्यान है दन्यवाद प्रभू, हम, चलो हम, हद हो गई, मर के भी चैननी निल्गा अच्छा हुआ, जो वो मान गए, अब शादी करा कर ही उपर आना हम, आने की बात मत्लब क्या मतलब? और नहीं तो क्या, मुझे नहीं मालो मैं कब तक लोट होगा हम अच्छा है और ये आपर के पुडी हाना हो रहा है अरे इतनी जल्दी में कहां जा रहे हो, आज का घर में ठीकते ही नहीं हो अरे बंगार राजू, जब से तुम्हारी दादी गुजरी है, दिन रात तुम्हारी प्रॉपटी की देखबाल कर रहे है हिसाब लिखते लिखते आखों में च्छाले पड़ गए, पर क्या करें, करना पड़ेगा, हमारा फरिज जो है मैं ये हिसाब देखकर क्या करूँगा, आप लोग इसंभालो ना अरे अरे अरे, ऐसाब मत करो, चाहे कया मत क्यों ना आ जाए, पर तुम्हें हिसाब देते ही रहेंगे, दादी ने कसम जो दिलवाई थी, किसे आपको, इसको, कब दिलवाई, चुपरे बोला कड, हिसाब तो देखना पड़ेगा, मेरी कसम, चाहे कुछ में हो जाए, ठीक ह दे दो इसाब, ठीक है, आजू, पचास एकर में नारियल के बगीच है, हर एकर से 2,000 नारियल आते हैं, क्या राग पट्टी दे रहे? टोटल नारियल हुए 1,00, एक नारियल की कीमत दो रुपे, यानि की कमाई 2,00, तो ये रहे 2,00, रुपे, ये 1,00, कीडे मारने की दवा अगला हिसाब है सो एकर में गन्ने की खेती का अहां उससे जो गुड़ बनता है किलो का पांच रुपए और क्या पिछले साथ तो इससे भी आदे रेट में बेचा था अब तेरे प्रेक्टिंग करते हैं तो दूसरा फिश फाम पचास एकर में कुछ मचलिया पचास और कुछ बीस रुपए क्या बीस रुपए वेल मचली नहीं बेज रहे हैं इतनी माहेंगी इनके कपड़े उतार के मारना चाहिए इनको तो फिश की कमाई हुई कि दो लाख रुपए और ये खरचा क्या ये आम हम खा सकते हैं लाउस कर वोगी क्या बंगा राजु के परमिशन के बिना नहीं ले सकते चलो लाओ दो दो और खर के अंदर जाके खेलो चलो भागो अब बीना दो थे तो इस साल का हिसाब क्लियर हो गया हुम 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 ठीक है ये पचास अदर उपे रख लोग के लिए बागी पैसों कि मैं अफडी करवा देता हूं ये दोनों आम धोके खा लेना ने ने छुड़ो मैं धोके भीज़वा देता हूं है चलेगा बापरे अकाउंट सम्हालना कोई बच्चों का खेलने ये बहुत मेंनत में लेती है बहुत हैस्ट कर ली अपनी मुंडी जरा इधर घुमा इसके टून को क्या हुआ नंदी बेल सांड बन गया इधर आओ ब्रमो ब्रमो दाल में कुछ काला है आओ जरा हिसाब करना बागी है इसको अचानक क्या हो गया पचासे कर में कितने नारिल बोले तुमने एक लाग कितना जूट बोलोगे अबे एक एकड में हजार नारियल होते हैं हमारे पास सो एकड़ है तो हुए एक लाग एक नारियल का दस रुपया तो कहां है दस लाग रुपय बताओ चलो लाओ रोकड़ा चूप क्यों खड़ा है जवाब देना सो एकड़ गन्ने की खेती एक एकड़ से मिले चालीस टन टन का रेट दस रुपया उसके हुए चालीस लाग है ना वो कहां फुर हो गया है लंबे-लंबे कीड़े मारने में अगले सवाल का जवाब तुम्हें ही देना है फिश फार्मिंग पर तु ग्यान जाड़ रहा था ना समझा रहा था हर मचली का प्राइस मुजबानी आद ह तो बड़ी मचली का कितना है वो बड़ी मचली पचास और चोटी मचली फ्री में देता है क्या है और यहां पर एक आम खाने के लिए तुम मेरी पर्मिशन का नाटक कर रहे हैं हमने आपका नमक जो खाया है ऐसे घोटाले फिर कभी नहीं होने चाहिए अगर कुछ चाहिए ना तो मुझसे बोलो मैं दूंगा पैसा कितना भी बड़ा क्यों ना हो रिष्टे नातों से बड़ा नहीं होता जाओ कहां जा रहे हो यह आम चाहिए मेरी बुलिट कहा पर है पीछे है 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 बच्चा तो बच्चा तो अधार मच्चा तो थे ही बिला है अब जाना मैं पया बूँप इस गाउं को प्रगति की रहा पर ले जाने वाली हमारी युवा नेता सरपंच नाग लक्षमी आज किसानों की समस्यां सुधाएंगी मैंने किसानों वाल अड्रेस पहना है ताकि मैं भी आप में से ही एक लग सकूँ ओहो, आज से पहले किसे निकम में सरपंच ने, विकास का कोई काम ही नहीं किया, लगाम दे, लगाम दे, तुझ से पहले मैं सरपंच था, उससे पहले मेरे पापा, उससे पहले मेरे पापा के पापा, तेरी पबलिसिटी हमें ले डूबेगी, तू अपनी बात कर, उन्होंने मैंने विकास किया है मैं और विकास करूगी हाँ चलने दे कितनी पढ़ाई की मैंने ताकि अनपड़ गवारों का भला कर सकते हैं वाश वाश एक दिन पार्लामेंट में जाओगी तुम शायद प्राइम मिनिस्टर बन जाओ यह देख क्या रहे हो तालिया बजाओ हमारी बीच आज एग्रिकल्चर ओफिसर बेटिनरी डॉक्टर हैं जो आपकी समस्याय सुलजाएंगे क्या बताओं सारी फसलों को कीड़े लग गए कितने भी दवाई जड़कों कमबक्त मरता ही नहीं अब क्या करों एक काम कीजिए मेरे रहते आप जबाब देंगे तो कैसा लगेगा बैठ जाईए मैं हो ना देखिए फसल पर कीड़े लगना हर दिन की आम बात है कीड़े फसल क्यों खाते है पेट भरने के लिए कभी मेरी तरह अपना दिमाग लगाया होता तो फोकट के दुखणे नहीं रूने पड़त सेंपल हाँ प्लाइन कीड़ों का तो पता नहीं पर हम किसान भूख से मर जाएंगे क्या प्लान है नाका लक्षमी आँखे खोल दी सबकी ये सारे किसान तुम्हारे नाम का मंदिर बनाएंगे ये ताली बजाओ नेक्स्ट अवरो माघी तोलो पोधिंद आनने वड़ले नयने अट्टे आधी आधी अच्प्सक्तक्तक्तक्तक्तक्ततत तरो ता नी कनने तेल्वे अच्प सारी माइक स्तावा ओडू नेनु नन्यनु ननक्दा गोचण कोचण कोचणड़ अवन्नी फैमिली इश्यू संदी बारिय बर्तल मध्य गड़ोल सहा जाओं अहां यह माठाटने वाटी मध्य यह मनस पड़ दुलुनायो उकसर कुछो पेटी माठले डंडी माम इसे सरपंच क्या हमसे दुश्मने निकालने के लिए बनाया है सब निकलो रहे हैं इसके चकर में बर्बाद हो रहे हैं कि अब रुको सब उठकी क्यों जा रहे हैं बापा भाशिन दिना तो बाकी हैं अरे मैंने कुछ गलत सुला दे दी क्या गाम वालों को गलत तुने नहीं गलत तुम मैंने किया है चलो सब सरपंच ओफिस पहुँचो बहुत काम बाकी है भी चलो सूपर क्या फाडो अड़वाईस दी तुमने दिल खुश कर दिया महान नागलक्षमी, आज तक मैं तुम्हारा टैलेंट समझ नहीं पाया, मुझे माफ कर देना, प्लीज, क्या बोला, इस देश का तुम उजवल भविश्य हो, कसम से, उस जमाने में इस जमाने में तुम, है ना, यकीन हो रहा है ना, हो रहा है, हो रहा है, नागलक्षमी, नागलक्षमी का नारा लगाओ, जय नागलक्षमी, बोलो ना, जय नागलक्षमी, जय नागलक्षमी, इसके बाद सच निकलेगी न, देश और राजी का सरपंच, वो उल्लू बना रहा है, जरूर उसका कुछ प्लान है, तुझे क्या बता, प्रेसिडेंट आफ इंडिया ह होता है देश का सरपंच, खुछ जादा है नहीं हो रहा है, फीलिंग इंपोर्टेंट है, नागलक्षमी का सपोर्ट कर रहा है, अच्छी बात है, उससे शादी कर लो, अच्छी जोड़ी है, क्या गा है, अरे, बेरी पतनी की रिष्तेदार, सरपंच भी है, जोड़ी ही! क्या है अरे, और रहा है, क्या है? है बिताओ, है पापा, दिडी इताओ, इस घाम कर ले फुरी ऑप भी है, ठीक है बाता हूँ, हाँ टाइम पर खाना ह।, ए यहां पर सूछाता हूँ, ब्यूट है, हे operations तो सुबर से ही हॉस्पिटल में हो बटा ओहो, सूप हो ओके, I'll see you ठीक है, bye-bye चलो रखता हूँ, bye पापा, एक मिनिट, कुछ बात करनी थी वाट? आप से मिले कितना अर्सा हो गया है पापा, कैसे हैं आप? I'm okay, रोज तो बात करते हैं ठीक है, लेकिन सामने से देखें अर्सा हो गया ओ, आपकी तरफेत तो ठीक है ना? अवेशा की तरफ इट और क्या चाहिए? मैं भी ठीक हूँ, कुछ और बात करो ना? पापा अच्छली, पेशेंस वेट कर रहे हैं बेटा, मुझे जाना होगा ओहो, सॉरी सॉरी, लेकिन टाइम पर खाना खाले ना पापा ठीक है ना? क्या है कि अब सीता भी नहीं है ना? खयाल रखने के लिए क्या खाल? कुछ नहीं, कुछ नहीं, बस अपना खयाल रखना, ठीक है? आज तक मैं ये सब कहता रहा हूँ तुम से और आज तुम ये कह रहा हूँ बस कहने का मन किया पापा हाँ स्वीट, हम, ओके बिटा, बाई बाई आप सब काउम वाले अपनी जमीन खाली करके इनके हवाले कर दीजे पर क्यों करें, पिछली कई पुष्टों से ये जमीन हमारी है अब ये किसी और को क्यों दे? और कोई चारे नहीं है, इनके पास डॉक्यूमेंट्स है तो मुझे मदद करने ही पड़ेगी इनके मदद करना मेरा फर्ज है ओ, मैडम की पंचाया चल रही है जमीन असली मालिक को ही मिले, यही सर्पेंच का काम है मैं आपको दूसरी प्रॉपेटी दिलवा दूँगी, ये भी तो सर्पेंच की ड्यूटी है लेकिन इससे तो हम सड़क पे आजाएंगे सर्पेंच आईबा? मैं आपे भरोसा करके आपके पास आया हूँ आपको हक मिलेगा रोट पे फैके गाएंगे उसके बाप की प्रॉपेटी एस साले अभी दिखाता हूँ अरे इतनी क्या जल्दी है, मेरी एंट्री बागी है अटो, अटो क्यों रहे मैडम, किसी और की जमीन किसी और को मेरे पूर्खों ने इनके पूर्खों को ये जमीन दी है इस मंदिर से लेकर उस नदी तक फैली हुई 500 एकड़ की जमीन हमारी है और इसमें से 50 एकड़ हमने इनको दी ये बास सर्पन्की को समझाईए बक्वास बहुत हो गई, कोई प्रूफ है? वो भी दिखाऊंगा सुनो मेरी मोटर साइकल ले जाओ, प्रम्मो से मिलो लॉकर के तीसरे खाने में जमीन क्या कागस है लेख आओ शाकल क्या देख रहे हो, लेख आओ जा रहा हूँ थोड़ा सबर रखो, आता ही होगा तुमारा सुबूत यह देखो आगए असली कागसा, अब हो जाएगा दूद का दूद और पानी का पानी, चोर को याद आएगी नानी, लाइए अंकल, वेरी गड़, हाँ पड़ी लिखी तो होई, तुम खुद पढ़ सकती हो, फिर भी समझ में नाए तो आ वकील से पढ़वा लो बंगा राजुन हमें बचा लिया, वरना यह तो हमें बेघर कर देती, हाँ, किसने सर्फंद पना ऐसे, पागल कहीं की, मुझे पागल बुला, I will kill you, और कात मेरे, है, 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 सब रुख जाओ, उल्टा चोर कोतवाल को डाटे, खुद की गलती क्यों नहीं मानती, किसी की श गरीबों के साथ कभी खिलवार मत करना, यह क्या पागलपन है, यह पोस्ट का रोब, होकट का भाशन, काम नहीं आते, सुनो तो, जाओ यहां से, गर जाओ, आँख और दिमाग खोल कर फैसले करो, बंगा राजु, बंगा राजु, वे, तुम भी यहां आ गई, अकल नहीं सब के सामने बेज़ती कर दियो, जानकर नहीं किया, बस बात करते करते थोड़ा घुसा आ गया मुझे, तुम्हारी गलती की वज़े से, रिष्टा बनने से पहले ही तूट चाएगा, कैसे मनाओगे उसे, आप देखो, रुख जाओ, नागलक्ष्मी, ज़रा सुनो तो, य यह पूरा प्लान हमारी सरपंच जी का था, हमारी ग्रेट सरपंच नागलक्ष्मी, इनकी कोई गलती नहीं है, बलकि यहाँ पर गलती मेरी है, मैंने अपने कागस घर पर रखे थे, इनके इस छूटे से नाटक से, हम दोनु की गलतीयां सामने आ गई, न्याय दिलाने का य इतनी खरे खोटी मैंने सुनाई, लेकिन इन्होंने मुझे एक शब तक नहीं का, साक्षा देवी हैं ये, सोनी का दिल है तुम्हारा नागलक्ष्मी, सच में तुमने मेरा जमीर जगा दिया, अब इन सारे लोगों को उनकी जमीन के दस्तावेस दो, ताकि इनको वो महसूस जो जो मुझे हुआ, आग लगाने वाली है तो, आओ नागलक्ष्मी, जलिए सब आगे आजाए, सबागे रखना है, अब हम सब मिलकर नागलक्ष्मी जी का जय जय कार करेंगे, जाए जाए, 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 गर जाए, फीपर्स मिल गया ना, जाए अब, शुरिये, शुरिये, अब देखना तुरे फॉलोवर्स कितने बढ़ते हैं, बात करने में थोड़ा अकडु सा है, पर दिल का बहुत अच्छा है, बिरुकिल, लाइख हिम. मचली जाल में पस रही है, बिकुल. मेडम, मेडम, सरपंच मेडम, इतनी आता निसे इस पर बहुसा मत करना, आपकी उमरी क्या है? आप सरपंच है, कोई छोटी-मोटी हैसी नहीं, आप इती पड़ी लिखी है, बहाग्यानी है, आप यहां के राजा जैसी है, और वो मामूली प्रजा है मुझे सब पता है, एक नंबर का आवारा है, सबसे बड़ा छे छोड़ा है, पर मैं उसे पसंद करती हूँ अरे हाँ, तुम यहां नीचे कैसे आ गई? ऐसे आई, प्रभू, बात क्या है? रभू, जरा वहाँ देखिए, उन दोनों को मिलानी की बजाया, उन्हें दूर कर रहे हैं, उन्हें इसी वक्त उपर बुला लीचिए इतने अलप समय में उसे बुलाना असंभव है तो फिर मुझे नीचे बेज दीचिए यह भी असंभव है यह तो उन्हें उपर बुला लीचिए यह मुझे नीचे बेज दीचिए बस तो ही रास्ते हैं आपके पास धरम संकट में डाल दिया मैं तो क्या इंदर देव भी डड़ते हैं तुमसे तुम तो वागे कमालो मेरी हरी बरी मानो ही कुम तेर जाथ अभे दोगाम स्वंपर शंदक दो अभी बरतक ना के हिस्टर का मावरी पात अगा पेटी महा मृत तुम जाय मंतर का जाब करवा लो तल तुम्हारे पिता की साथी वर्षगांट है जल्दी क्या है पंडित जी किसी और दिन करवा लेंगे समझ क्यों ने रहे यह आपके लिए अवर्षक है ठीक है पंडित जी कल ही कर लेंगे पूजा मैं सारी तैयारिया कर लूँगी सही कहाना दादी काफी दुनां से मुझे आपसे बात करने थी बेटिया नाग लक्षमी के लिए मैंने कोवर ढूंडा है रहने दीजे पंडिजी लड़का मैंने पहले ही देख लिया है बस सही वक्त का इंतजार है कल पूजा के बाद उससे ये बात करूँगा ठीक है नमस्तर रमेश को सपने में किया उसका वादा याद है मेरे मरने के बाद भी अपनी जबान पर कायम है सुपर्ब चॉइस है जो हमें चाहिए था वो सारे गुण है इस लड़की में शादी के बाद दुनों एक साथ कैसे लगेंगी जैसे हम लगते थे लेला मजनुकी जोड़ी देखा उसका चेहरा पूनम के चान जैसा खिल रहा है उसका सरल मन गुलाब की तरह महकता है सुन्दर्ता और सादगी का अनोखा संगम है ये निड़की विलकुल तुमारी इचा विए अहां सही कहां ये हमारा सपना है और जरूर पूरा होगा शादी के बाद तो हमारे पूते के भाग खुल जाएंगे जाओ पूजा खत्मोने से पहले उसे यहां ले आओ हाथो लेकर आता हूँ न मैठो बिटा एट्स या टेल्स चल जल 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 दी बता टेल्स आर गया ये स्मझी थिया हलो हलो बंगा राचो मुझी तुमसे बात करनी थी मिल सकते हो कहां हो तुम हमारी नारियल के बगीचे में अच्छा ठीक अभी आता बंगा राचो हाई हाई बोलो क्या बात करनी थी हे शर्मा गयो रहे मुरे धरसल क्या हुआ बोलो ना हाँ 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 मुरा ना चलू है हाँ है लडने आयो या डांडिया खेलने आयो हाँ दोन एन वन का पावर डेकू एड़ी यूलर फ मारे खें रे खेंग लुडान यू तोछ ईयुड़ी । एफ़ युडिए रुडिएitas है इनकान की प duy sow औरो युडिए्स हुआ य tutaj झाल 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 पूजा के बिच विखन आपके पिताजी के लिए बहुत बड़ा संकट लाएगा यह गलत हुआ पूजा में विखन डाल दिया दिमाग नहीं है क्या पागलपन है यह बनाओती है पापा ऐसा कुछ नहीं है देखे जाओ इसे ले जाओ जाओ कभी माफ ने करूँगी समझता क्या खुद को एए चल भाग शार मानी चाहिए तुझे भाग दरसल बात यह है कि उसने मेरा अपमान किया इसलिए बंगा राजु ने उससे सबक सिखाया उस दिन का बदला लेने वो आया था सुनो बेटा वो क्या है नाग लक्ष्मी को मेरी फिक्र हो रही थी इसलिए उसने ऐसा किया तू दोस्त है इसलिए तुझे छोड़ दिया परना आज उस मंडप में तेरा सर काट देता बीस लोग मिलकर एक आत्मी को नहीं मार पाए भगा कर लाए भी तो उसी यग्जे के पास पूरे गाउं के सामने तमाशा बना दिया आज अगर में वह नहीं होता तो सालों की मेहनत पर पानी फिर जाता उसका मरना क्यूं जरूरी है पता है ना अरे बता ना मंदिर में छुपे खाजाने के लिए गारेक्ट ताइम पास के लिए उस बंगार राजु को मारने के लिए नहीं कहा है तुम लोगों को यह खेर लगता है क्या उस माइनिंग आफिसर को क्यों मरवाया था किसी वक्त आर्केलोजिकल डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म करना होगा अन्पिलीवेबल सर उस ओफिसर ने बिल्कुल सही कहा ये कोई मामूली पथर नहीं है ये अद्भुच्चमतकारिक मणी है जो सालों से उस मंदिर में छुपा कर रखी हुई है उनकी रक्षा के लिए खास शक्ती काम कर रही है उन मणियों को हासिल करने के लिए उस खास रक्षा कवच को हाटा कैसा रक्षा कवच बंगार राजू बंगार राजू हाँ पहले उसके पूरवज उसकी रक्षा कर रहे थे पर उसे हासिल करने के लिए बंगार राजू को मारना पड़ेगा वर ना तुम लोग खून की उल्टिया करके वही पर मड़ जाओगे अब तू ही बता खाजाना पाने के लिए हमें क्या करना होगा बंगार राजू को मारना होगा उस बंगार राजू का वजूद मिता दो बंगार राजू को मरना ही होगा इस सब में तुम्हारे पोते की कोई गलती नहीं है, इस दुश्मनी की शुरुवात मुझसे हुई थी, वज़ा तो तुम जानती ही हो, तुम अपने आपको दोश्मत दो, सब किसमत की बात है, तुम्हें इस तरह से दुखी देखती हूं, तुम उससे बरदाश्ट नहीं होत उन आत्माओं को और कितना कश्ट सहना पड़ेगा, अतिशिक गरुन की आत्मा परमात्मा में विलीन हो जाएगी, पूर्ण रूप से उनका अस्थित्व समाप्त हो जाएगा, लेकिन उन्हें परम्मोक्ष मिलने से पहले, अपने अधूरे कर्मों का हिसाब पूरा करना हो होगा, सुख और दुख दोनों भोगना होगा, अभी बहुत सारे बड़े कारे करने हैं इन्हें, बस देखते जाओ, शौर्ण परम्मोक्ष मिलने पार्टी नहीं की थी, आज जब पार्टी किये तो जम कर पीते हैं, फुल नाइट, क्या है सच है, नागलश में इसको कान क निचे बजाया था, तुम लोग ये गेम से सन्याज लेड़ा, तो तेरी चांद, अरे मेरे लिब रख रखो, देखा तुने नागलक्षमिन ऐसा जटका दिया है कि दिन में गडडडडडड़ पीरा है, चार्सोवीस का जटका बोल, अरे रूब क्या कर रहा है इतना दिल अच्छे किक मिलती है यार, अब बोल, किसकी बारी है, वो बिचारा तो परेशानी में पी रहा है, उसे रोकना चाहिए था ना, गम में पी रहा है बिचारा, यह सिर्भारी हो रहा है, अरे बंगा राजू, पता सब क्या बोल रहे है, नागलक्षमीन ने तुम्हें सब के स पता है यह, तुम्हें और चड़ गई उसे, एक बार और मार ना, सूर सूरी सी होती है, हाँ, तुम सब दोस्त के राम पे कलोंगो, हो, नागलक्षमीने तुरे कान के निचे मारा, है, अरे भड़ती है, गुसे में सबसे मार पीट का रहा है, और यह है इसकी बेवकूफ द इतने सीरियस क्यों हो गए, हाँ, सीरियस क्यों हो, मैं तो छोटा सा मजाग कर रहा था, चलो, आजा, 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 चलो, मैंने गोदभर एकी लिष्ट बना दी है, बोलता जा, अलदी चार किलो, दो किलो कर, तीन किलो केसर, आजा कर दे, शास्त इसकी आग्या नहीं देत बता, उसने कहा आप दिमाग सा खाली हो, खाली दिमाग बुला, और क्या बुला, एसा कहा कि खुद करम पे चड़ी बन्यान का स्टॉल तक नि लगा सकता, यूज दे से लो, है कौन ये, चड़ी बन्यान पे आगया, उसने कहा कि आप चिंपैंजी से से हो, वे चिंपैंज कोई बीजी बीजी नहीं, बोल रही थी, वो निखाल तो आत्मी से मिलने नहीं जाएगी, मुझो अर्क बता है और क्या कहा, उसने कहा आपकी हालत गुलाम और नौकर से भी बत्तर है, गुलाम कहा, अरे बंगर राजू, गुलाम लगता हूँ, तुम मुझे सर पर बिठा क रखते हूँ, उसे बताना थे ना, अरे आप गुलाम नहीं, राजा है, राजा, लेकिन उस नक्चड़ी लड़की को तो मुझो तोड़ जवब देना है ना, मुझो तोड़ देना उसका, एक आइडिया दूं क्या, अभी गोध भराई की रस्म होने वाली है, उसकी पूरी पूरी फैमिली को एक हफते के लिए अपने घर बुलाना, पूरी फैमिली को बुलाओं? अरे उस सरपंच की बच्ची को भी बुलाना है ना, उसकी ऐसी खातिरदारी करो कि उसकी साथ पुछते तक याद रख़गे, और क्या? यही का बुलाता हूँ, कमंच की गोड़ी को इस सरपंच को एक पंच मार के जाना, उस सरपंच चूर चूर कर देना, आप कुछ बोलोगे भी या बैठे रहोगे मूँ चाडा कर, कोई कुछ जितनी इजदत नहीं कर रहा मेरी, यह सरपंच बनी तो मैंने बधाई धी थी थी न, अज पूरा गाउँ मेरे नाम की बुल जब से मैं सरपंच बनी हो तब से बहुत बीजी रही हूँ, काहे की बीजी हो, कुछ भी, इन जोकर्स की मंडली के साथ घूमने का टाइम मिल जाता है, लेकिन मुझ से मिलने के टाइम पर बड़ी बीजी हो जाती हूँ, तुमने जोकर मुझे कहा, आपकी बात नहीं कर रह हो, दो दिन पहले ही आ जाएंगे हम लोग, चाहो तो नागलक्षमी पहले आ जाएगी, अब तो खुश हो, ममी, मैं नहीं जाओंगी, क्या, वो बंगा राजु बहुत बड़ी आफट है, उस दिन पुझा में विगन डाला, उसकी शकल तक देखना नहीं चाहती हूँ, बस पता है क्यों नहीं, बता देता, पर कभी मौका ही नहीं मिला, ठीक है पापा, आपकी हर बात मेरे सर आँखों पर, अरे, तुमने तो कमाल ही कर दिया, जो पधारी हो, सरपन चौरों के लिए हुँ, परिवार के लिए नहीं, देख रही हो, नेताओं से दो कदम आगे, देख रही हूँ, उस दिन मंदिर में दुश्मनी पर लेक्चर दिया था, आज ये घर पर आ गई, ये लड़की नहीं आफ़वत है, ये सला उस दिन धपड़ को याद करके शराब पिये जा रहा था, और आज तारीफों के पूल बांद रहा है, अगर नागलक्ष में गुरू है, तो हमारा भाई गुरू है, आगे क्या होगा, सॉरी, हाँ, दर असल थांक्स कहना था, थांक्स किसलिए, उस दिन पापा की हेल्प की थी ना, उसके लिए, थांक्यू, समझा नहीं कुछ, याद है ना, उस दिन अंकल की तरफ से गुंडों की धुलाई की थी, इसलिए आज बिल्ली बन के आई, नागलक्ष्मी, अंदर आओ, बंगाराज, मैं अंदर जाओ न, इतना प्यार, यह पट्टे की नहीं न, पट्टे नहीं दूंगा, चल्ट, हाँ, स्टाच्यों क्यों हो गया, शौक लगा क्या, शौक तो उससे लगेगा, अच्छा हुआ, दूनों थोड़ा करीब आने लगे है, आखेर पोता किसका है, अरे, सुनो, कुछ पहना था, अरे, एक मिनुट रूटो, कुछ बात बता निया, अरे, अंकल, हात उपर करो, अरे, यह खर एक यूकरेंद रशिय का बॉडर है, भार इता बड़ा का आड़र है, वाँ जाके खेलना, आगी दर से, लड़की हो, इसलिए वार्निंग दे रहा हूँ, वो किसी एक का होगा, ये बात तो तुम भूली जाओ, बचपन में जब वो गोपियों को घुमा रहा था, तब बच्चा समझ के लटगो किया, ये कनया एक राधा पे टिकने वालों में से नहीं है, ये रसिला है, अगर कोई धांगी बात है, तो जल्दी बखो, सरपंच का टाइम बेस्ट मत करो, इतनी हिंट दिराओ लेकिन समझ नहीं रही, मुद्य प्यात हूँ, ज्यान से सुनो, लड़कियों को जहासा देना, उसके बाय हाथ का खेल है, क्रीज पे वो एक दूर नहीं लेता, सीधा चौका, बहुत बड़ा खेलाड़ी है, तुम्हे न, कमरे में ले जाके दरवाजे की कुंटी बन कर देगा, उसके बाद क्या कर मेरा खेल देना, All the best, मेरा आशिरपात लोगी, अचे रहने दो, इतना भी बुट्धा नहीं हूँ, हाँ, हाँ, छी चलो, पुद्धा अरे, क्या कर रहे है, ज्यादी बावति शकता प्रभवितुम्ह, नागलक्ष्मे कहा है, हमारा बेजु बावरा हो गया है, हाँ, हाँ, क्या अदा है इसके नाग लक्ष्मी तु मेरे घर की लक्ष्मी बनेगी हाई बंगा राजू हाई काफी अच्छी लग रही हो तो तुम भी इतनी अच्छी देख सकती हो सच में आज फ्री हो क्या तुम इनके बास क्या काम है ये तो फ्री है तेरी तुम ने ने मुझे बहुत काम है ओकी ओकी मैं चलता हूं वाइए बाई बाई वाई आए एए एक या सब फोन में लगे पड़े हो इसे अब या दीदी मेरे साथ गेम खिलना चाहोगे कौनसी जेम दीदी? लुका छुपे चोर पुलिस मतलब मैं पकड़ूं, वो छुपे, वो पकड़े, मैं चुपूं और फिर ए ए ए नाग लक्ष्मी लुका छुपे और चोर पुलिस न ये तुम्हें बच्वन में बहुत खेलता था देख रही हो, यहीं चिपका रहेगा हीरो ओकी, तो फिर तुम भी हमारे साथ खेलो, हमारे साथ तो नहीं खेलते लुका छुपे और चोर पुलिस वाला गेम, मेरा फिवरिट है तुम्हें गेम खेलनी है या इन पर लाइन मारनी है यह तीन आउट होगे, और तुम भी आउट होगे, यह सबको आउट कर देगा चलो तुम आउट वाला लाल गोपन, हाथ में हाथ दाल दिया हाँ, हम दो ही बचे है सब यहाँ आजाओ जल्दी आजाओ, आजाओ, आजाओ यहाँ क्या हो अरे? तुमने कैसे किया था? ऐसे और मैंने? ऐसे तो डाइन किस पर आया? अरे बंगा राजू, डाइन इस पर आया क्यों कि इस पर कर रहे हूँ? गल्ती से मिस्टेक हो गई ना? आजा, आजा, आजा बच्चा फुल फोकस है तुम उदर फोकस करो लाता हो, तुम कांटिमी करो अकडबकड बंबेबो असी नब्बे पूरे सौ राशन जाओ राशन, छुप जाओ यह पूरा मैदान क्लियर कर रहा है फिर अपनी फिल्डिंग लगाएगा अकडबकड बंबेबो असी नब्बे पूरे सौ बंगा राजू बंगा राजू चुप रहा है बंगा राजू चुप रहा है अकडबकड बंबेबो असी नब्बे पूरे सौ नाग लक्ष्मी नाग लक्ष्मी, जाओ चुपो आज तो मिलेगी इंद ऑफ जुणा इन गाल वनी इस तरह यह यह यहां जा कुझ जाओ मेर सा arena एक अधन्या आज़िए नैटे-इधे नएइन हंड्रेट रेडियर नाट यहां थे रैकम छुप देखना कहीं बाहर तो नहीं है जाओ देखो ना अरे यहीं पर है आ रहा है क्या यहीं आ रहा है दिख रहा है क्या तुम्हें हाँ वो बाहरी है तुम शाद्रा हूँ प्रभी आउट तुमने कहा बाहर है मोटू बड़ा तेज है ओ उस सरफ चिपती हो जाओ मोटू की तुम है आउच आँसे क्या कर रहे हो रिंक कुछ देखो वहाँ जाकि देखो अरे जाए जाए ठीक रहे आइडिया उट बंगा राचू यहां बहुत जगा है यहां आकर छुप जाओ जगा गाहे दोनों के लिए काफी जगाये आजाओ छुप जाएंगे नहीं दूर पाएगा कहीं नियतना डग्मगा जाए अरे डग्मगाने दे मामा बंगा राचू यहां बंगा राचू बंगा राचू जाने से पले दर्वासे की कुंडी लागा दे यहां यहां श्यस अ अ तुम्हें ना कमरे में ले जाके दर्वासे की कुंडी बंग करतेगा उसके बद क्या करेगा तुम तो जानती हो अंदर से दर्वासा बंद करती है नियत में खूट है इसकी कोशिश तो करके देखे नाग लक्ष्मी क्या है पता चलेगा मियाव क्या करे हो पहले कमर में हाथ डालेगा फिर चिम्टी काटेगा पिर नाग लक्ष्मी का गुस्सा ज्वाला मुखी की तरह फटेगा उसके बाद ये प्यारी बाते ये गहरा प्यार शादी के सपने बच्चे वच्चे सब ख़तम हो जाएगा सबने किये कराए पर पानी कर जाएगा दबोच ले दबोच ले आने दो उसे शुक्र है ये सबग कुमार भर याद रखेगा हम नाकलक्षमी इसकर के अतिथी हो तुम और पता है न अतिथी देवो भवा मेरी महमान ये गेम हार जाए उससे पहले मैं खुद ये गेम हार जाओंगा खुद को ही मैं आउट कर तूँगा हरी आउट अब मैं बाहर जा रहा हूँ लड़का आज uda के साथ खेंधा लड़का अच्छा लड़का है आज तक इसके बारे में इतना गलत क्युं सोचा बच्चों के साथ खेलता है भोला और मासूम इस पर तो प्यार आ रहा है मुझे मेरे किये कराय पर पाने फिर गेंगे एक तम्हें उसले सो मंगा राजु की मौत हवान है इस पॉन्नमों फगवते महात्र नाए वीचे वाला परीदाया सर्मदिक्चो बनात्राया हूं परन्जोदिशे स्वाहा कोपं स्वाहिम विरासिनवादी इक कोटेशन्स चेपिनी तेलिवी प्राधर्शन चको चेपिन अपनिचरी उसके मृत्यों का रास्ता सोच लिया है सही मोर्थ का इंतजार है मुझे सही मोहुरत की जरूरत नहीं बस एक सही मौक्य की जरूरत है मार तुंगा उसे आने वाले चार दिनों के अंदर उस बंगाराजू की कहानी हमेशा के लिए खा आदी तुम बंगाराजू को मानने वाले हो तो तुने सब सुन लिया सब कुछ जाके उसे बताएगा हां बिल्कुल बताऊंगा हुँ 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 हु हु हुँ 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 पिताजे मैं पचीस सालों से एक एक दिन प्रतिशूत की आग में जल रहा हूँ या तो तो उसका शिकार करना या उसे मिरे लिए छोड़ देना ना हमारे पास वक्त है ना ही कल्ती करने की कोई कुछाई कर दो कि अद्धिना आए जाए जाए या दिल पेने लेते लिए नमाशकार अंकल नमसकार कैसे हाँ आप अच्छा हूँ रास्ते में कोई तकलीपता यह नए करेक्टर कॉन है यह हमारे ब्रह्मों के सम्धी हैं कितने वाद के बाद मिलें हैं अब टाइम मिला हम जब बीजी थे जाए अंदर बैठिये पर बाद करें अब पर इनके घर में नौकडानी का काम करने के लिए इसा क्या किया इनों ये पूछो क्या नहीं किया मेरी हर एक चीज सेने प्रॉब्लम है सुभर देर से उठों पती को नाम से बुलाओं कभी टी-शिर्ट पहन लूँ रात को नाइटी पहनूँ खाना बनाने में देर हो जाए या फिर खाने में नमक ज्यादा गिर जाए जो कर करो है सई का है क्या जब देखो दाथ दिखाता रहता है कुछ काम दनदा नहीं के तरे पास क्या बड़ों से ऐसे बात करते हैं ये सिखाय हमने तुम्हें एक बात बताओ लटा सुबह जल्दी उठने के लिए पढ़ाई लिखाय के लिए साफ सफाई रखने के लिए लेकर आज तक तुम्हारे मम्मी पापा ने तुम्हें कितनी बात टोका होगा कभी तुमने उनकी बात का बुरा माना ये तुम पर होता है कि तुम उसे किस तरह से लेती हो तुम्हारे सास ससुरने भी तुम्हारी हरकतों पर तुम्हें बेटी समझ कर टोका होगा ये सोच कर तूका होगा कि इस बात को लेकर तुम्हारे पती से कोई अनबनना हो जाए इन बातों के पीछे चिपे इनके प्रेम को देखो इस तरह गुस्से में रिष्टे नहीं तोड़े जाते अंकल अंटी यहां आईए ना प्लीज देखिए यह नया जनरेशन है तो आप भी वक्त के साथ बदलिए एक लड़की अपना घर छोड़कर बड़ी उमीद के साथ एक घर में जाती है और वहां आपको अपने माबाब समान समझती है जिस तरह से वो आपके संसार में बस गई है आप भी अपने मन से उसे बीटी का दरजा दे कोई भी इंसान अपनी आदते इतनी जल्दी नहीं बदल सकता यह जैसी है वैसी इसे अपनाने की कुशिश कीजिए आप भी खुश रहेंगे और ये भी सुखी रहेगी देखिए एक बात समझना बहुत जरूरी है अंकल एक उमर के पड़ाव के बाद जब हाथ पर चलना बंद हो जाएंगे न तो आपकी मदद करने के लिए आपके पड़ोसी या आपके रिष्टेदार नहीं आने वाल है बलकि उस वक्त कौन साथ होगा उस वक्त आपकी को लोगी हाँ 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 यह क्या है बिटा सारी पापा क्या रहे इनका मेलोड्रामा अब तक चल रहा है अरे इसलिए बुला अगर शांती से जीना आना तो शादी के जंजट से दूर रहे है हम इतनी जल्दे तो गिर्गिट भी अपना रंग नहीं बदलता हाँ हाँ है किस सोच में डूबे हो कोई परेशानी है कैसा होता है ना इंसान जिन्दा रहते हुए जीवन का मुल्य नहीं समझ भाता है मरने के बाद समझ में आता है मैं समझता हूं मुझ से पूछो प्रेम और रिष्टों से बढ़कर कुछ नहीं होता है ना अपनों के साथ रह पाया ना अपने पूते को प्यार दे पाया बड़ा मकान तो मनाया लेकिन घर नहीं बना पाया चोटी चोटी बे मतलबी बातों पर कितना कलिश मचाते हैं ये लोग जीवन है तब तक प्रेम है मरने के बाद तो बस फोटो में ही रह जाते हैं बंगा राजे को जगडालू समझती थी लेकिन वो रिष्टों को इतना समझता है ये देखकर मन में उसके लिए रिस्पेक्ट बढ़ गई सचका हूं तो मैं भी यही समझती थी अपने बरताफ पर महाच शर्मिंदा हो उसने मेरी लाइफ बदल दी तुम दोनों भी धोका पापा ने उस गधे को अच्छा लड़का कहा है ना तो तेरे पापा से बड़ा गधा कोई नहीं है कर ले जो करना है मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से उस दिन वो बंद कमरे में तेरे सब सकता था तो फिर ऐसे ठरकी लड़के ने इतने बड़े गोल्डेन चांस को छोड़ा बहुरे कितरा उड़ता हो आएगा अगर तुम्हारे साथ उसने कोई गंदी हरकत नहीं की तो ना सिर्फ मैं तुमसे हमेशा के लिए हार माननूंगा बलकि तुम्हारा कन्यादान करके होने वाले दूले के पैर अपने हाथों से धूंगा ठीक है आपके मेरे बीच बैट ल नहीं है पर मांग लूंगा लेकिन सोनो ज्यादा ओर एक्टिंग मत करना वरना उसे शक हो जाएगा रामा कॉम्पेटिशन में बहुत एवाड जी चकी हूं देखते जाए देखते हैं बंगा राजू हां यह रोज रोज क्यों करन्ट मारे जा रही अब कान सा कान्ट किया थोड़ा पेट्रोल छिड़का है प्यार की चिंगारी नफरत में बदलेगी बस अब बारिश ना जाए मनोस अगर एतराज ना हो तो कल हम आम के बगीचे में मिल सकते हैं आम के बगीचे में आहां हो गे कौन-कौन जा रहा है कोई भी नहीं तुम मैं और बस तंधाई मतलब तुम मैं और कोई नहीं आओगे ना? हाँ कल सुभा साड़े नौव बजे शार्प आपके बगीचे में फिक्स ओके ओके प्लैन काम याप हो रहा है अरे पापरे बाउली होगी ये तो आपके बगीचे में मिल रही है वो भी अकेले में कुची-कुची रख माँ पापा, मैं आपकी प्राब्लम समझ गया अटेंशन मत लीजिये, मैं हूँ ना मेरा राजा बेटा सूपर, डूपर ए बंगा राजू यहां क्या कर रहा है? क्यों नहीं आ सकता? तुम भी तो आए हो मों तो हम बोर हो रहे थे तो यहां टनलने आ गया? मैं भी बोर हो रहा था, तो खेलने आ गया इधर आओ एक गेम खेलते हैं? कौन सा गेम? रानिंग रेस वो कटा पेड़ दिख रहा है जो भी उसे पहले हाथ लगाएगा वो बिनार होगा, ओके? बड़ो गे ना, शुरू करें तो फिर तीन के काउंट पर वान, टू, थ्री गो! जिना, बंगा राजू जिना, जिना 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 जिन्ना जिन्ना नंदी यह अपना ही बच्चा है नंदी जिन्ना तो ठीक है चोड़ तो नहीं है यह थीक है इसे कुछ भी नहीं हुआ चिन्दा मत करो ठीक हुआ और कितनी दिर तक सोता रहेगा उठाओ ना इसे अरे सोने दो ना विजारे को आप लिएक नहीं तो प्रहें नीं था थिर्च अश्डा भी सिर्च श्यास और रौ कैसे हो बिटा, हैपी बर्दे, हाई पापा, रामो, थांक यू पापा, आपने मुझे विश्कर लिया, गिफ्ट भी कुरियर से आता ही हो, मैं टाइम पे ना लूँगा, दाइम पे खाना भी खा लूँगा, और भूरा दिम जाता ही हो, ठीक है, पर्फिक जा रहे हो, नाइस प्रफिक जाता है, आप रहे हो, जाए लूँगा, जाए है, जाए संभाल के, क्या रहे है, उठ गया, नौकर से कहो, नहाने के लिए पानी गरम करे, दादी गालियां देंगे, अगर तुम्हारे बद्धे पत्वे कमी रह गई तो, कितना जूर बोल रही है, कब दाली दे इने? तुम्हारे तुम्हारे बुलए मेरी स्क्ष Tambiénreck जानवर को नहला रहा है क्या माफ कीजिए घलती हो कि मैं नहला आती हूं पाले डालो कि अब देखो तो कितने प्यार से इसका सिर्द हो रही है कि नहाने के बाद पूजा करने आ जाना पूजा करने लेकिन क्यों मैं कह रही हूं इसलिए ठीक है आर्तीलो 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 यह आज खास तुम्हारे लिए बनाया है खाओ प्रसाद खा लो फिर हमें मंदर जाना है मंदर जाना है उसके क्या जरूरत है मैंने कहान आ जाना है जैसा तमका विसकी यादर डाल लूँ देखते है हलो हलो बिटा है पापा टाइम पे उठा टाइम पे खाया टाइम पे सो जाओंगा तसली हो गई अब फोन की दूटी हो गई हो तो हस्पिटल की दूटी कर लीजिए ओके थैंक्स पर कॉलिंग वेलकम मिटा, बाइ बाइ पापा से कोई ऐसे बात करता है क्या मैं अपसे मिलना चाहता हूँ पापा मुझे आपकी बहुत याद आ रही है बचपन में ये सारी चिठिया लिखे थी पर मैं उन्हें कभी पोस्त नहीं कर पाया पता है, उनकी और मेरी दुनिया बहुत अलग है अमेरिका जाओंगा तो भी उनके पास मेरी लिए वक्त नहीं होगा और यहाँ पर वो आएंगे नहीं मुझे वो बहुत प्यार करते हैं पर पता नहीं क्यूं जाहर नहीं करते और जितना वक्त वो मुझे दे रहे ना उतना मेरे लिए काफी नहीं है तो मैं उनसे कुछ एक्सपेक्ट ही नहीं करता क्योंकि इससे कुछ फाइदा नहीं होगा इस रिष्टे की डोर और कमजूर नहीं हो जाए इसलिए मैं बेमनी सही लेकिन उनसे बात कर लेता पर अंदर से मैं कितना अकिला हूँ ये तो मैं ही चांता हूँ अरे आगे ही पेटा कैसा रहा फंक्शन बहुत मजा है आओ खाना खालो आओ आओ अभी आई एक मिनेट फोन देखो बंगार राजू उठाओ अलो अंकल हाँ बोलो पेटा एक जरूरी बात करनी है क्या हुआ ये बात मैंने अभी तक नागलक्ष्पी को नहीं बताई है सोचा पहले आपसे बात कर लूँ मुझे उससे प्यार हो गया है अकर आपको एतराज ना हो तो मैं उससे शादी करना चाहता हूँ मैं नहीं जानता कि आप मेरे बारे में क्या सूचते हो पर मैं आपसे एक वादा करता हूँ जितनी इज़त मैं अपने माता पिता की और अपनी दादी की करता हूँ उतनी ही इज़त मैं आपकी बेटी की भी करूँगा मैं थोड़ी देर में तुम्हें फोन करता हूँ हाँ ठीक है अंगल कट करो क्या जवाब दू बेटा आप इससे अच्छा हम सफवर मेरे लिए धून पाएंगे क्या हाथ मूँ धोले खाना ठंडा हो रहा है आज ठीक है तुम दोनों को ऐख दूसरे से प्यार हो गया मेरी तो समझ में नहीं आता तुमहारे पापा से बात करता हूँ ठीक हो ना रामु मम या हमारे बच्छों को एक दूसरे से प्यार हो गया ए हाँ यू मिन लव तो फिर सोचना क्या है या शादी करवा दो तुनों की पंद्रा तारिक का मुहुर्त है हाँ शादी की तैयारियां करनी होगी तुम्हें वाट नेक्स मंथ 15 को हाँ वो कहते है ना चटमंगनी और पट ब्या जल्दी से टिकेट बुग करवा दो अरे तुम्हारे पापा भी अजीब है शादी के लिए अपॉइंट्मेंट नहीं दी और कहा कि हनीमून के लिए वहाँ भेज दे ना वो क्या है ना वो पापा बाद में है पहले वो काडियोलोजिस्ट है ऑपरेशन बहुत इंपॉर्टन्ट होते हैं शादी का क्या हो जाएगे हम युएस जाकर आशिरवाद ले लेंगे ना एक ही बात है यह भी ठीक है यह सही कहला है अगर में जिन्दा होती तो आज यह शादी बड़ी धूम धाम से करवाती तो अब भी क्या विगड़ा है तुम लेडीज में इंजॉय करो मैं आद्मियों में शामिल हो जाता हूं दोनों मिलकर धमाल बचाएंगे चलो अखिर कार बंगार राजू के शादी से लोग कितने खुश है दूसरी तरफ इनकी बेटियां शादी रुकवाने के लिए हर तिकडम लगा रही है इनके बेटियां यह शादी नहीं हो सकती अब वह ब्लेसिंग होता है तो पूला मेरे काम चला लेंगे थैंक यू हाँ चलिए आजयो और इने खाना भी ठूस ठूस के खिला ना अपना सारा ब्लैक मनी इनी भुकड़ों पर ही तो लुटाना है ना कैसे हो अरे आओ बेटा कैसे हो मैं ठीक हो आटी आप कैसी है तो किसा है यह इंविटिशन कार्ड है आप सबको आना है हाँ जरू रहेंगे और वाई सब ठीक हाँ अब सुन हमने दोस्तों के लिए बैचलर पाटी रखी है और तुझ आना ही पड़ेगा याद रख शादी होने तक तुझे मेरे साथ ही रहना है ठीक है ना बिलकुल रहूंगा ठी चल पर चलता है बाई क्या देख रहे हैं आप कुछ बेचैन से हो रहे हैं बेचैन तो मैं हो गया हूं उसकी शादी की खबर सुनके और आप कुट्टों की हरकतों पर रिसरच करते बैठे हैं कब खातन करेंगे उसे उसकी मदद कर रहा है कोई कोई अन देखी शक्ती उसके पीछे है ऐसा कुछ नहीं है वहम हो रहा है आपको विश्वास नहीं हो रहा ना वह आ चुका है बंगार राजू की आत्मा यहीं है अब मिलेगा दिल को सुकून चपीस साल से मुझे जिस दिन का इंतजार था आखिर आज वो दिन ना ही कया यह आप क्या कहरें पिताजी सत्य है एक ऐसा सत्य जिस पर किसी को यकीन नहीं हर चौबिस साल में एक बार शिवरात्री के दिन रुद्राभिशेक करने के लिए यमलोक से एक आत्मा मृत्य लोक पर आती है उस आत्मा में इंदर देव की महिमा यमराज का रौद्रा और शिवर की शक्ति होती है इस बार वो आत्मा कोई और नहीं बलकि भंगार राजू की आत्मा है सत्य है मैं स्वैम साक्षी हूँ अपनी आखों से उस आत्मा को देखा है उस दिन मैं मौत के चंगुल से बागल बागल पचा था और तभी मैंने प्रतिज्या की कि उसकी आखों के सामने उसके पूरे कुन्वे को भस्म कर दूँगा अगर मैंने अपनी प्रतिज्या पूरी नहीं की तो रुद्राक्ष के साथ प्राण भी त्याब दूँगा देखना चाहोगे उसकी आत्मा को अगर मैंने जसकी आत्मा का दूँगा अगर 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 अब क्या करना है पिताजी उसके पोते को मारना है जब आत्मा उसके भीतर नहों उसे सिर्फ मारना नहीं है बलके तर्पा तर्पा के मारना है जाओ उसे ढून निकालो वो अचरा जश्न मनाने आएगा ये उसका आखरी जश्न होगा अब उसके तर्पा जब खिर्पा दृट्डाओ अब आएगा इस सिर्फद्न घट्डाओ द्रॉब जड़पा आएगा तर्पा थे जड़ेगा प्रपा प्रपा झाल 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 आगो आगो विद्वम्सम्चेस्तुन नदी मीकु कनपिस्तुन नचिन्न बंगार राजु कादू वाडिलो अपलो नपैद्ध बंगार राजु आत्मा अप्याकरे वाडिलो अप्याकरे वाडिलो आत्मा वाडिलो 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 आत्मा प्या करें उसे अब क्या करें अब क्या करें इसे कैसे मारना है मैं जानता हूँ किसने बेजाए तुझे? कियों मारना चाहता है? किसने बेजाए? कुछ तो घर बड़ए यहां मेरे पोटे को कुई कीघाए? अब बस एक अंतिम युद्ध बचा है ओम नमाश शिवाए सत्यमा, तुम यहाँ, हमारे साथ चलो तुम चलो, मैं आता हूँ जल्दी आना इसको कैसे बताओं कि इसके पोते को कोई मानना चाहता है खांखांगा बरा जाएगी जाएक काली इसके अंदर जो चेन है वो अभी मंत्रित है इससे उसके तादा की आत्मा उसमें प्रवेश नहीं करेगी जाओ क्या बात है, स्वागत करने पूरा गाउं खड़ा है देखो दुलन आ गई जरा हटो बैठो बैठो बेटा, तुम क्यों खड़े हो रहे हो कल इसकी मूँ दिखाई की रसम है अब सबको आना होगा हमारे जमारे में शादी के बाद ही दुल्ला दुलन को देख पाता था ओल फैशन दादी, तू होगी है येलो बेटा, आव कैसे लादी हाई आदी, हेए कॉमराजूलेशन्स जरा देखो तो इन बच्पन से ही एक दूसरे के दोस्त है ओ ये क्या है, कुछ स्पेशल है क्या मुझे दो, बाद में खोल लेना इसे अब पूजा में बैठना है कल बंगार राजू के विवा का दिन है हाँ, गलात, मौत का दिन चल्थी चलो, पंदिची इंतिजाद कर रहे है बंगार राजू, जल्दी से मंदिर पहुँचो, हम सब भी वहीं जा रहे हैं आप इतनी जल्दी जा रहे हैं अरे जल्दी तुम्हें ही थी ना बग पर पहुँच जाना, अरे आदी इसे लेकर जल्दी आ जाना आप जाईए, वही मिलते हैं जरा सुनो तो मैं मंदिर जा रही हूँ, तुम साथ चलो नहीं मैं इसके साथ ही रहुँआ, तुम साथ चलो हाँ, ठीक है बाई, जैसे हमने प्लैन किया था, सब वैसे ही चल रहा है जाश को समंदर में फेक दो मेरी बेटी बंगाराजू के प्यार के जाल में फस गई है उसे ऐसी मौत मारूंगा, कि देखकर मौत भी काप जाएगी भाई, शादी की बात छेड़ते ही अगर उसे मारा तो लोगों को शक होगा शादी के लिए हाँ कहतो, मंडप में पहुचने से पहले उसे खत्म कर देंगे और किसी को हम पर शक भी नहीं होगा जब तक बंगाराजू के पोते को नहीं मारेंगे, हम आगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे बंगाराजू बंगाराजू क्या हुआ, क्यों चिला रहेंगे ज़रा देखो तो उन्हे उसे जिन्दा मत छोड़ना आप फिकर मत करो, ये का मैं करूँगा तू तो रहने ही दे मनहूस बकरे को हलाल करने के लिए मैं खुद ले आया फिर भी तू कुछ नहीं उखाड़ पाया लड़की से फोन करवाकर उसे नारियल के बगीचे में बुलवाया तो तुझे मारते हुए वो मंदिर तक ले आया तू क्या भारेगा उसे उसे अपने हाथों से मारूँगा तो रमीश है ये तो आस्तीन का साथ निकला भाई इस बार बच के जाने न पाए जोग करना है जल्दी करो वो बंगार राजु की आत्मा इस धर्ती पर कब किया चुके पता है तुम्हें जो नरक मेरे परिवार को दिखाया वो नरक मैं उसे भी दिखाऊंगा मुझे चैन तभी मिलेगा जब उसके सामने उसके पोते को मरता हुआ देखूंगा जिस वक्त उसके पोते को मारोगे उसी वक्त उसके दादा की आत्मा भी नश्ट हो जाएगी क्या क्या रही है उसे मार के फिर जीवन से भले ही मोक्ष क्यों न ले लू भगवान ने मुझे हर वक्त इसी लिए बचाया ताकि एक दिन उसका वद कर सको तुम्हारी बेटी का विवाह मेरे बेटे से होगा ख़जाना तुम्हारा होगा बतला मेरा होगा मेरे कहने पर आदी बंगा राजु को शिव मंदर लेकर आ रहा है जाओ जाकर बचाओ उसे आदी एए एए ये अंगूठी अभी मंतृत है शादी में बंगार राजु को ये पहना देना दादा की आत्मा उसमें प्रवेश नहीं कर पाएगी अपनी बेटी को कहना उसे पहनाने को जिससे हम पर भी कोई शक नहीं करेगा बचाओ उसे खाड़े-खाड़े तमाशा मांदे उसकी पदद करो रहे आपने चाची पोताड़े ये दोखने चेहीं पोगे लो रहे रुख जाओ वो उसे मार रहे और तुम कुछ भी नहीं कर रहे क्या इसलिए मैंने जिन्दगी भर तुमारी पूझा की थी यही दिन देखने के लिए रोज मंदिर आती थी पहले मेरे पती की जान लेकर मुझे में सहारा कर दिया मुझे दुखी करके भी तुम्हें चेहन नहीं मिला इसलिए अज मेरे पोटे की जान की पीछे पड़ गए क्या तुम्हें मेरी दुख बरी पुकर सुनाई नहीं दे रहे है मर जाएगा ये चुपा थड़रा ये कहसानिया है तुमारा तुम्हें कुछ करना होगा उसे बचाना होगा परना तुस्थे विश्वास उड़ जाएगा नहीं लोग जाओ झाल छ्थ झाल ध्थ झाल तुम्ह झाल बग पुद्र, वान नवोथिलीरा! वसले वा! अब इख्डे ही, प्लत, लू dessaแลists से बन्गा राज्चो! पैट्दिकेरा, राज०, पैट्दिकेरा, राज्चाए! रेन पैट्दिकेरा, राजु, रॉ distress रोरा! जो, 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 पैट और किनों. जो, पेखिर, बैगा राजू, चूड़ो. नी मनोडु ना कखालको किम्दून, चूड़ो. imet, मुठो.. जो, नी वंच विटैक थे? लिए, मैं.. र्षे, संपथ.. जो, बैखिर!! मथताथ explor Max.. चिंड़ podéis folk иск्कल्वें students.. रहा, रहा, कपड़ा, रहा, उधिले रहा, चच्चपों थड़ रहा मेरा बेका आ गया, रामु काट के रख दो, आज दादा, बेटा, पोता तीनों मरेंगे के रख धिंद सेवा है कर दे रूफ कर देवे जए पक्तादि पामुपकपँ क्वहित क्यारी टुपने की जुज गारा जुए कुछने के अुपने कि जुआ पने वारा जहिरा जुआ अै घुए एए वारा जाइangan, त में थेडि़ एए ने तो एफ एफ यारा जुपने का कक पा प्रफ है ödडे कि गया कर दोर को ao बहर जाइ... लिएίνοर वेट ! इपड़े गणपाट्टाना । ना मनρέवाँ ना वम्छावाँ नी तोग्ता हूरा ? ना कोड़का ! चोड़ो, चोड़ो ! बंगार राजुन्रा ! इक देए होनान रा ? नी मनवाँनी चंप पयाडु ! चंप बंगारो ! चंप याड़े ! हर्ण तक पंगार अजर राजों बाट? बाट? बाट मेशेट पाट.. माट मेशे हैं उन्हारा ठूड़ वादा है बक्री क्यमें दुहें वपंदैंजान। परोओका है कि अ झी मौन मौन जुहांग जिल ग्यादे बेंदे निया । बंगा राजो यह यह ना कोड़कने रेंडेर देपदी सेडरा कोड़ा हो यह ना कोड़ी ना कोड़ी ना कोड़ी कोड़ा हुआ इसने तरी शाथी पर पहर का कुचल टाल इसे तको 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 मार कमीने को मार इसे तुझे मारने की हिमत की इसने तको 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 यह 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 बंगा राजो यह चोट कैसे लगी अरे अंकल आप यहां अरे यह क्या ने ने कुछ निवा ने कुछ ने कुछ ने कुछ निवा अरे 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 यह यह तुछ के बाज नहीं है बहुत होगे तेरा ट्रामा है मानवन जोल गोस्तार रहा मेरो चंपैसन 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 मेरे बेटे को मारने की शाजिश्की तुने अ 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 भांगा राजो अ क्या हुआ तुम ठीक होना कुछ नहीं हुआ फिकर मत करो मैं बिल्कुल ठीक हूँ मैं बिल्कुल ठीक कुछ नहीं होना जो अ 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 क्या यह सच में आप ही है अब मुझे ऐसे कैसे छोड़कर चली गहीं पताएं कितना रोया धाम है फिर से मत चले जाना यहां मेरे साथ ही रही है पिटा कौन कहां रहेगा उसका फैसला इनके हाद में है जो इस संसार में आया है उसे जाना भी होगा पापा बोलो लाइफ में फरस्स तेम आपको इतने करीब से समझा दिल से देखा आपको एक अलगी हिमत पैदा हो गई है मुझ में अब यही हिमत तुम्हें अपने बेटे में पैदा करनी होगी अ बच्पन में तो तू इसे छोड़के चला गया लेकर अब इसे छोड़कर कभी मन जाना हमारे जाने का वक्त हो चुका है अब आज के बाद ना हम तुम्हें देख पाएंगे ना तुम हमें देख पाओगे तुम सब अपना खयाल रखना हमारी प्रथा बनाए रखना जैसे मैंने इस गाउं और इस मंदिल की सुरक्षा किये वैसे ही मेरे जाने के बाद मेरा पोता बंगा राजू इस गाउं का दायत्वने भाएगा लोगों की खुशियों का खयाल रखेगा जिस प्यार से लोग इस बंगा राजू को याद करते हैं वादा करो वही इज़त तुम भी कमाऊगे रिष्टे हमें शाजब दुल से निभाते हैं ऐसे रिष्टे जिन्दा मरके भी रह जाते हैं जीवन का है रही दस्तूर अपरे अपनों से उते नहीं जीवन करते हैं